दारू आया कहाँ से? जब Nitish कुमार के सरकार में दारू शराबबंदी शराबबंदी है, ये दारू फिर आ रहा है कहाँ से? आदमी जो मर गया, तीन आदमी में दो आदमी को आनन फान में जला दिया गया प्रशासन के प्रेशर पर। और पोस्टमार्टम होने के बाद हमको लगता है कि रिपोर्ट अभी तक आया नहीं है कि दा, दारू बनाने वाला भी व्यक्ति यहीं का है और उसी से दारू लेके पिया था ये लोग। दारू बनाने वाला व्यक्ति को पुलिस प्रशासन उठा के भी ले गया, लेकिन उसके माने उसके बयान होकर के पैसे का खेल वेल हुआ और उसको फिर छोड़ दिया गया।
तरह से शराबबंदी फेल है। और मेरा कहना यह है कि शराबबंदी फेल क्यों है? अगर सरकार चाहता है कि शराब चालू करे तो कौन मना किया है चालू चालू कर दो भाई। चौबीसे में चौबीसे में चल जाएंगे वो पहले तो पच्चीस में तो सफाया है वे हैं। अभी सीटें बंटवारा नहीं हुआ है अभी। अभी सीट बंटवारा में क्या हो रहा है, क्या क्या बोल रहा है, अब ये तो बंटवारे में ऐसा हो रहा है। चुनाव में क्या होगा, किसको कौन बिट्ठू काटेगा, कहाँ किसको छिटकी मारेगा, वो तो समय बताएगा।
Bihar में Nitish सरकार लाख दावा कर ले कि हमारा शराबबंदी कानून सफल है, लेकिन ऐसा नहीं है। Bihar में शराब पीने से लगातार लोगों की मौतें हो रही है। ऐसे में दरभंगा से खबर निकल के आई है सामने, जहां पर तीन लोगों की जहरीली शराब पीने से मौत हो गई है, दो लोग बीमार हैं। हमारे साथ बात करने के लिए Bjp से हायाघाट से विधायक, अ, Ramchandra prsad हैं, जुड़ेंगे, बात करेंगे। Ramchandra जी, हायाघाट क्षेत्र से खबर निकल के आ रही है दरभंगा के हायाघाट से, जहां पर, अ, तीन लोगों की मौत हो गई है जहरीली शराब पीने से। ऐसे में Nitish सरकार लाख दावा करती है, दो लोग बीमार भी हैं, कैसे देख रहे हैं इस शराबबंदी को?
सोलह तारीख का घटना है। सोलह तारीख को पांच लोग एक ही जगह पी करके और बीमार पड़े, और बीमार पड़े तो तीन लोग वहाँ मर गए, स्पॉट पर मर गए वो, माने दारू पीने के बाद घर गए, मर गए, और दो आदमी हॉस्पिटलाइज हैं अभी तक। मैं परसों भी गया था, उनको देख करके आया था वहाँ से, और ये दो आदमी का लगता है कि जान बच जाएगा।
जी।
तीन आदमी जो मर गया, तीन आदमी में दो आदमी को आनन फान में जला दिया गया प्रशासन के प्रेशर पर।
जी।
वहाँ का जो थाना प्रभारी है और वहाँ का जो, वो भी किसी के प्रभाव में होगा, प्रभाव में दबाव में आकर के दो आदमी को आनन फान में जला दिया गया। और एक आदमी का वो किसी तरह उसका परिवार जो है कहा कि नहीं हम पोस्टमार्टम करा के हम जलाएंगे अपने पापा को, तो उसका पोस्टमार्टम हुआ और पोस्टमार्टम होने के बाद हमको लगता है कि रिपोर्ट अभी तक आया नहीं है। और हमको पूरा शक है कि हो सकता है कि जो प्रशासन आनन फानन में लाश को जला दे, वो प्रशासन ऐसा भी कर सकता है कि रिपोर्ट में भी हेराफेरी करने का काम कर सकता है। हमको ऐसा शक है इस विषय पर।
दूसरा विषय ये दारू आया कहाँ से? जब Nitish कुमार के सरकार में दारू शराबबंदी शराबबंदी है, ये दारू फिर आ रहा है कहाँ से? वहीं का आदमी, जब हमारे विजय बाबू भी गए हैं, माननीय नेता प्रतिपक्ष वहाँ गए हैं, तो सबसे बारी बारी से सबका जिज्ञासा भी किए हैं।
जी।
और वहाँ जो मृतक परिवार से बात करके बात जो किए हैं, तो बात करने के उसी के समय में विषय आया है कि दा, दारू बनाने वाला भी व्यक्ति यहीं का है और उसी से दारू लेके पिया था ये लोग।
जी। जी।
दारू बनाने वाला व्यक्ति को पुलिस प्रशासन उठा के भी ले गया, लेकिन उसके माने उसके बिहान होकर के पैसे का खेल वेल हुआ और उसको फिर छोड़ दिया गया।
जी। पूरे तरीके से शराबबंदी सर फेल है bihar.
पूरा तरह से शराबबंदी फेल है। और मेरा कहना यह है कि शराब बंदी फेल क्यों है? अगर सरकार चाहता है कि शराब चालू करे तो कौन मना किया है चालू चालू कर दो भाई।
जी।
लेकिन शराब बंदी करके आप आप माने बहु बेटियां का इज्जत लुटवा रहे हैं, गरीब आदमी का जान जा रहा है, उसका पैसा भी लग रहा है, जान भी जा रहा है। आप कहते हैं पीने वाला मरेगा, तो पीने वाला मरेगा तो फिर आता है कहाँ से जो पिएगा?
जी।
आप क्यों आपका शराबबंदी फेल है? आपको तो नैतिकता के आधार पर कुर्सी छोड़ देना चाहिए।
शराब चालू हो जाना चाहिए फिर bihar में इस तरीके से।
शराब चालू करे, अगर बंद किया हुआ है तो पूर्णतया बंद होना चाहिए, और नहीं अगर उनसे बेबस हो रहा है, उनका प्रशासन फेल है, पूरा चौपट है, अगर इसे ये प्रसा ये शराबबंदी को कायम करने में, लगाने में, प्रतिबंध करने में अगर दिक्कत हो रहा है तो शराब को फ्री कर दे, क्या दिक्कत है?
जी। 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 जी।
ये मौसम का जान जा रहा है, जान नहीं जाएगा। मेरा कहना है कि अगर शराबबंदी अगर नहीं होता है तो ये मौसम का जो जान जा रहा है इसमें सरकार उसको मुआवजा दे। और दूसरी बात, ये गलती बड़ी गलती है कि एक शराब बेचने वाला व्यक्ति अभी तक सलाखों के अंदर नहीं गया, न उस पर कोई एफर्ट हुआ। ये तो सरकार की पूरा नाकामी का जो है परिणाम है।
जी। Nitish कुमार तो कहते हैं हम न किसी को फंसाते हैं न किसी को बचाते हैं।
ये बोलने से नहीं होता है ना, ये तो प्रमाण है।
जी।
यहाँ जाकर देखिए, यहाँ पर साफ साफ यहाँ पर पैसा का खेल हुआ है और उनका प्रशासन जो है पैसा कमाने में पूरा मस्त बनल है और किसी को कोई चिंता नहीं है कि यहाँ गरीब का जनता दारू पी के, नशीली शराब पी के मर रहा है।
जी।
मैं सरकार से मांग करता हूँ आपके माध्यम से कि प्रत्येक जो परिजन है जो जिनका मृत्यु हुआ है उनको प्रत्येक परिवार को चार चार लाख रुपया और उनके परिवार को नौकरी भी दे, एक एक आदमी का नौकरी दे उनको।
चौबीस चुनाव आने वाला है, पच्चीस चुनाव आने वाला है, ऐसे में पच्चीस चुनाव को लेकर नीतीश कुमार ने तेजस्वी यादव को आगे फिर से एक बार कर दिया है। जिस तरीके से आप लोग दावा कर रहे हैं कि आने वाले पच्चीस में भाजपा की सरकार बनेगी, बिहार में भाजपा का मुख्यमंत्री का चेहरा होगा, ऐसे में नीतीश कुमार कह रहे हैं कि तेजस्वी यादव के नेतृत्व में महागठबंधन फिर से पच्चीस की चुनाव लड़ेगी, ऐसे में तेजस्वी यादव को मुख्य चेहरा बनाया जाएगा।
आप 25 का चर्चा कर रहे हैं, मैं 24 का चर्चा कर रहा हूँ।
जी।
पहले 24 में सरकार किसकी बननी तय है वो वो न होगा। पहले पहले 24 में देखेंगे, आपके माध्यम से मैं कहना चाहूँगा, ये जो इनका जितना भी व्यवस्था है, चाहे शिक्षा का व्यवस्था हो, सड़क का व्यवस्था हो या स्वास्थ्य का व्यवस्था हो, पूरा व्यवस्था इनका फेल है।
जी। जी।
और इसका जवाब जनता 2024 के चुनाव में उनको दिखा देगा कि कैसे कैसे होता है चुनाव।
यानी कि पच्चीस में टिकेंगे नहीं बीजेपी के सामने।
अरे पहले चौबीसे चौबीसे में चल जाएंगे वो पहले, तो 25 में तो सफाया है वे हैं, पहले 24 उनका नाम निशान नहीं रहेगा।
जी। जी। अंतिम सवाल रहेगा आपसे, जिस तरीके से नया इंडिया अलायंस बना है, ऐसे में लगातार दावा किया जा रहा है कि जुट है जो इंडिया गठबंधन है, ऐसे में देखा जाए तो अखिलेश यादव जो है वो अब बयान दे रहे हैं, वो कांग्रेस को लेकर बयान दे रहे हैं, वो कह रहे हैं कि अपने छुटपुटिया नेता से बयान दिलवाना बंद करवाइए।
देखिए, मेरा कहना है कि आपसे कुछ छुपा हुआ नहीं है।
जी।
आप हमसे बाइक ले रहे हैं, आप तो पूरा बिहार घूमते हैं, आपका बाइक पूरा बिहार घूमता रहता है, आप सब जानते हैं। आप जहाँ भी जाते हैं, ये महागठबंधन का जो चल रहा है अभी गठबंधन, उसमें क्या चल रहा है आपसे कोई अछूत थोड़े है क्या?
जी। जी। जी।
देखें नीतीश जी क्या बोल रहे हैं, लालू जी क्या बोल रहे हैं, तेजस्वी जी क्या बोल रहे हैं, आपसे कोई छुटा हुआ नहीं है।
जी।
तो आप, आप खुद जान लीजिए कि इसमें कितना दम है। अभी सीधे पर सीधे अब अभी सीटें बंटवारा नहीं हुआ है अभी।
जी।
अभी सीट बंटवारा में क्या हो रहा है, क्या क्या बोल रहा है, अब ये तो बंटवारे में ऐसा हो रहा है, चुनाव में क्या होगा, किसको कौन बिट्टू काटेगा, कहाँ किसको छिटकी मारेगा, वो तो समय बताएगा।
यानी टिक नहीं पाएंगे वहां भी।
एकदम किसी तरह टिकने का कहाँ उम्मीद नहीं है।
जी।
2024 में भारतीय जनता पार्टी पूर्ण केंद्र में सरकार बना के और फिर से प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बनेंगे।
जी। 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 प्रधानमंत्री कुर्सी देखिए, फिर से 24 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री बनेंगे। ऐसे में इंडिया गठबंधन कोई एकजुट नहीं है। जिस तरीके से बयान दिया जा रहा है, ऐसे में इससे यह साफ हो रहा है कि बीजेपी के सामने इंडिया गठबंधन टिक नहीं पाएगा। जिस तरीके से तीन लोगों की दरभंगा में जहरीली शराब पीने से मौत हो गई, इसको लेकर सीधा सीधा Ramchandra prsad जो कि विधायक हैं Bjp से, उनका आरोप है कि कहीं ना कहीं छुपाया जा रहा है पुलिस प्रशासन के द्वारा। जो मौतों के आंकड़े उसको देखते हुए लोगों को ऐसे ही आग में फूंक दिया जा रहा है, तो वहीं पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी कहीं ना कहीं नहीं दिया जा रहा है। पूरे तरीके से गड़बड़ झाला जो है वो बिहार में देखने को मिल रहा है। शराबबंदी Nitish कुमार की फेल है। ऐसे में Ramchandra prsad जो कि भाजपा से विधायक है हायाघाट से, उनका यह साफ कहना है कि शराबबंदी कानून को अगर सफल बनाते हैं तो ढंग से सफल बनाएं, या तो शराब को बिहार में फिर से पुनः चालू कर दिया जाए। तो वहीं जिस तरीके से लगातार दावा किया जा रहा है 24 चुनाव को लेकर, 25 चुनाव को लेकर, इसको लेकर Ramchandra prsad ने यह साफ कहा है कि 24 में तो टिकेंगे ही नहीं, 25 में क्या दावा कर रहे हैं, 25 में तो सीधे साफ ही हो जाएंगे। और भी तमाम खबरों के लिए NBC24 के साथ बने रहे। पटना से सहयोगी अमित के साथ अभिषेक की रिपोर्ट।